जेहिन दोस्तो हमारे देश की मीडिया तालिबान के बारे में कभी क्या बता रही है कभी क्या बता रही है पूरी दुनिया को जो जो बता रही है और तालिबान को आतमवादी बोल रही है और अपने चैनल पर किस किस तरीके से न्यूस चला रही है जबके ऐसा कुछ भी नही है ये मैं नहीं बोल रहा हूं दोस्तों भारत के एक बंगाली टीचर काबुल से रविवार को लोटे हैं जिनका नाम है तमल बटाचारी है उनका ये कहना है उनका कहना ये है कि जो मीडिया तालिबान के बारे में जो चीज़े चला रही है ऐसा बिलकुल भी नहीं है वो पूर वो अपने चैनलों पर क्या से क्या चला रहे हैं जो अपने मन मर्जी कर रहा है वो अपने चैनलों पर चला रहे हैं तमल भटाचारी रविवार को काबुल से भारत लोटे हैं और उनका कहना ये है कि तालिबान के बारे में वो लोग जान ही नहीं सकते जब तक वो का ये वैसा है ये नहीं तालीबान ने मुझे सुरक्षा दी और उन्होंने मुझे कहा कि आप जब तक अगवानिस्तान में हैं आप सुरक्षी थें आपको कोई भी कुछ नहीं करेगा वहीं दोस्तों उनका कहना ये है कि तालीबान ने उन लोगों को भी अपने देश जाने की इजादत दे दी है जिनके पास पासपोर्ट नहीं है वहीं दोस्तों मीडिया चला रही है कि एरपोर्ट पर इतनी भीड़ है वहाँ पर फाइरिंग चल रही है काबुल में फाइरिंग चल रही है तालिबान फाइरिंग कर रहा है लोगों को मार रहा है इस पर भी तमल भटा चारिय केना ये है कि मैं काबूल से लोटा हूं मेरे सामने कोई भी गोली नहीं चली है उनका कहना ये है कि जब से तालिबान ने अगवानिस्तान के उप़ा कबजा किया है जब से कोई भी गोली काबूल के अंदर नहीं चली है वहीं दोस्तों मीडिया लड़कियों के बारे म जो न्यूस चला रहा है कि तालीबान ने जो अगवानिस्तान के उपर खब्जा कर लिया है अब तालीबान लड़कियों को अर्तों को काम करने नहीं देगा तो यह तमल भटाचारी जो बंगाली पढ़ाते हैं उनका कहना यह है कि मैं जिस स्कूल में यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ वहां पर आज भी तालिबान के खब्जे के बाद भी लड़कियां सकूल आ रही है यूनियोसिटी आ रही है और वो पढ़ा भी रही है जोग भी कर रही है नोकरी भी कर रही है यानि इस साफ हो जाता है और के जो मीडिया हमारे देश के लोगों को बता रही है और दुनिया को बता रही है तालीबान के बारे में वो भीलत बता रही है तालिबान के लोगों से तालिबान के जो सेनी के सुरक्षा वले उनसे मिलकर आएं उन्होंने कहा है कि हमें सुरक्षा दी तालिबान ने और उन्होंने कहा है कि आप जब तक काबूल के अंदर हैं आप जब तक अग्मानिस्तान के अंदर हैं हम आपकी सुरक्षा की जिम्मेदारी लेते हैं और आपको कोई भी कुछ नहीं बोलेगा जब भी तमल बटाचारी ये कहते हैं कि तालिबान के बारे में जब तक नहीं जान सकते हैं आपके काबुल में क्या हो रहा है तालिबान क्या कर रहा हैं तक आप काबूल नहीं जाएंगे जब तक आप तालिबान के लोगों से नहीं मिलेंगे और मीडिया क्या चला रही है मीडिया चला रही है कि तालिबान जो है वो गोलियां चला रहे हैं तालिबान लोगों को मार रहे हैं तालिबान दूसरे लोगों को देश से बाहर जाने न जो टीवी पर चला रहे हमारे देश की मीडिया ऐसा बिलकुल भी नहीं है यह बाहर काबुल से लोटे हैं हमारे देश के एक टीचर उन्होंने यह खुलासा किया है दोस्तों अब दोस्तों आप सोच सकते हैं कि जो मीडिया का मन कर रहा है जो मीडिया चाह रही है जो मीडिया अपने मंद से जो दिल में आ रहा है वो अपने चला रही है जब कि ये अगर सोशल मीडिया से देखकर मीडिया हमारे देश की चला रही तो उसकी ये भी तो होनी चाहिए कि हम जबके बोले देश के लोगों से हम इस वीडियो की जिम्मेदारी नहीं लेते हैं तो वो तो भी साब साब बता रहे है कि तालीबान ने यह कर दिया तालीबान ने सच्चाई नहीं यह मीडिया की पॉल एक तमल बट अचारी है जो काबूल से रविवार को लोटे उन्होंने ये पॉल खोली है चलिए आपकी क्यारा है इस वीडियो को देखने के बार आप मु